जोड मोधी केर मौनिंग दोस्तों मैं उर्मिला स्वाधत करती हूँ आपका अपने योट्यूब चैनल में प्रेंट्स आज मैं आपके सामने एक नए प्रड़क का डेमो लेकर आई हूँ जिसका नाम है एक्टिव एटी हमारे मोधी केर दोरा जो लाँच किया गया है एक्ट करता है मैं खुद अपने घर में प्लांट्स के लिए जो मैंने घर में लगा रखें उनके लिए यूज करती हूँ और इसका रिजल्ट्स भी बहुत अच्छा है अब इसको एक डेमो के तुरू हम समझेंगे कि ये यूज कैसे होता है दोस्तों इसको आप मतलब जो कि आप कि खर्पतबाश जमनी शुरू हो जाती है तो जिससे फर्सल को बहुत नुखसान होता है इसको पपदावार होनी चाहिए चसरी ऊतने नहीं हो पाती關 पॉढ़ों के साथ अगसे एक्सरा जो अपने लगते हैं उनके लिए आपको 15 लीटर पानी में इसको करीब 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 20 ml आलना होता है और जो सिचाई के लिए यानि जो किसान भाई लोग यूज करते हैं यानि अपनी एक एकर जमीन होती है उसमें यूज करना है तो इसको 80 पानी में 160 हैमल डाल कर यूज करना होता है ठीक है इसको इस एक्टिव एटी को आप जो भी मतलब अगर कीडे मुकडे मालने की या कुछ भी यूज कर रहे हैं इवन उन सब में अगर इसको मिला देते हैं तो आप जो चीज यूज कर रहे ना उसका रिजट और भी दुगन दूना मिलेगा और यह कैसे काम करता है मैं आपर डेमो के तरू समझाना चाहूंगी अधि चलते हैं अपनी डेमो की तरह मैंने दो ग्लास लिए हैं आप लोग को विजबल होगा इसमें मैं प्लेट वाटर डाल रहेंगी अब इसमें एक में एक्टिव एक्टी डालूंगी और दूसरे में activate नहीं डालूंगे है एक प्ले लखेंगे यह सिसे कि हाम कहते है कि पौधो के पानी ढालो पौधे ठढ हरे-भरे रहेंगे मैं थोड़ा सा activity डाल रहे हैं और मैं इसको मिला भी देती है activity को कि मैं इसको दिखाने जा रहे हैं मैंने दूगत्टे निये जैसा कि आप लोग को विज्वल में डाल रही हूं मैं अन। बैंड बॉर्टे आप देखेंगे इसका result, कि यह कैसे काम करता है, जो गत्ता active 80 में है, active 80 क्या करता है, पूरी पानी की सतय, यानि अंदर तक पहुंसता है, यह देखें, मैंने ज्यादा दे रखा भी नहीं है, आप लोग को visible होगा यह, clearly, देखें, अब मैं इसको पता भी देती हूं कि कैसे, अब यह देखें, जो मैंने नॉर्मल पानी में डाला, इसकी अंदर तक जो लेयर है, अंद्रोणी लेयर जब है, वो सुखी है, तो देखेंगे आप लोग, यहां पे पानी पहुंचा ही नहीं है, यह सुखी है, यानि हम पौदम पानी डालते तो अंदर तक पहुंसता नह बनाई रखता है और नमी रहती है तो हमारे पौधे अच्छी तरफ ग्रोथ भी करते हैं तो इसके साम थी मैं आप दूसरा टेमो भी इसी में दिखाना चाहूंगी कि जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं हमारे जो पौधे होते हैं पानी अपना एक सर्फिस होता है अगर आप पानी के पत्तों पर डालते हैं आप लोगों ने अब्जर्ब किया होगा कि वो एक पुछ बूंदों के रूप में कंवर्ट हो जाता है तो उसमें क्या होता है कि पौधों पे आप कीडे मकॉडे लग गया आपने पानी डाल के नॉमली स्प्रे कर दिया लेकिन पानी का पूरी तरह से मतलब वो जो दवाई आपने डाली उससे वो पूरी तरह से पत्तों पर शिटकाव नहीं हो पाता उससे वो कीडे मकॉडे अगें पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं लेकिं अगर उसमें आप एक्टिव एटी डाल देते हैं जो भी आपने अपना पानी में डिब कर दिये अब तो अब फिर निग आपि समयसारी नहीं हम लोग जो सिर में अ हुआ यू करते हैं तो जब ही कह Commerce आ जणारी यू का क्ट्या तो फेड़ी क्ड़ी यू मैं प्त्तों और को आपने की खता है कूए पानी की एक बूंद नही रुकती है प्टिया अब थोड़ी देर में हम निकाल के देखते हैं कि दोनों में क्या effect आता है, कौन सा पत्ता कैसा दिखता है, कि पानी किस पे रुखता है, यह देखिए, अब यह पत्ता आप लोगो दिख रहा होगा, बिल्कुल इस पे पानी की एक बूंद नहीं है, बिल्कुल सुखा हुआ ह इसी के opposite, अब यह है हमारा यह देखिए, यह जो मैंने activity में डाला था, पूरा पानी जो है, इस पे कोई बूंद नहीं बनी, यह पूरा पत्ता आगे पीछे से, जितना मैंने dip किया था, पूरी तरह गीला है, यानि कि अगर आप कोई भी कीट नाशक दवाई का spread इस पर कर अगर इस पे कीडे लग गए हैं और उसमें आपने active 80 मिला दिया, तो वो पूरी तरह से पत्तों पे स्प्रेड होगा, पौधों पे स्प्रेड होगा, और जिससे आपके पौधों को पे जो कीडे लग रहे हैं वो बिल्कुल मर जाएंगे, और आपके पौधों अच्छी त तुरूर दिखा देती हूं कि यह तो मैंने कांदा का पत्ता दिखाया था, अब यह नॉर्मल जामून का पत्ता है, और मैं इनको भी सेम प्रोसेस करती है, इसमें डिप कर देरी और यह इसमें डिप कर दिया, अब आपके सामने ही में दिखाऊंगी कि कौन सा पत्ता कैसे मतलब की जरो एक्टिवेटी में यह एक्टिवेटी में टिप किया है और यह हमारा है नॉर्मा पानी में ठीक है यह देखिए अब क्लियरली देख पाएंगे यह कुछ ना ड्रॉपलेट्स बन जाती है मतलब बूंद एक पानी का जैसे कि मैंने आपको बता है सतही तनाओ होता है तो कुछ बूंदो में कनवर्ट हो जाता है जो कि क्या होगा दो मिनट में यह सूख भी जाएगा यानि पत्ते पर क्या होगा पत्ते पर दवाई जो आपने छिड़की उसका पूरा इफेक्ट नही पौधो को नमी बनाई रखता है तो बहुत अच्छा प्रडॉक्त है साथ यह साथ आपको बताना चाहूंगी अगर मोधी के जॉइंट करके यह प्रडॉक्स लेते हैं तो आपको बहुत ही बैनिफिट्स होते हैं पौधो की पैदावार बढ़ेगी बढ़ेगी साहथ मैं और दोस्तों इसी के साथ मैं आपको एक और डेमो दिखाना चाहूँगी, मैंने आपको दो पत्तों पे दिखाया, गत्य पे दिखाया, और मैं आपको बताना चाहूँगी, जो हमारा active 80 है, अगर आप किसी भी product का छिड़काओ करते हैं, मान लीजिए आप पाहर से powder form में अब active 80 क्या करता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, पानी के सर्फेस को तोड़ता है, और साथी साथ, आप सभी लोग जानते हैं, यह oil की लिया है, मैंने, mustard oil है, अगर मैं इसको इस ग्लास में डाल रही है, आप देख पाएंगे, कि इसमें इसने क्या किया है, कुछ पानी क अब को दीख रहा होगा, विजिबल होगा, यह पानी ऊपर-उपर तेर रहा है, जो आइल है पानी के ऊपर-उपर तेर रहा है, लेकिं इस ग्लास में active 80 था, activate डाला था और इस ग्लास में जब मैं डाल के, अब मैं दोनों को मिला देती हूँ, और यह देखे, आप सभी को कि औहुटा है कि ऑडिकेर के प्रड़क्ट्न का इस इस धिर दिखाई ताकि आपको प्रड़क्ट्स की पावर समझा है कि जो भी चीज अगार आप यूज उसको यह पानी घुलने में बहुत है तो जब घुल के पौदो करेंगे मोदीय के पास बहुत से लेके आते हैं अपने फसल की पैदाबार बढ़ाने के लिए, अगर उसमें, मैं यह नहीं कहती है, अगर वो लगाते हैं, तो प्रॉपर वर्क नहीं करता, लेकिन अगर इसकी दो कुछ बूंदे आपने उसमें मिक्स कर दी, तो आपको उसका रिजल्ट दुगना मिलेगा, त इतना ही कहना चाहूंगी कि यह बहुत मैजिकल प्रॉडक्ट्स है, मैं अपने घर में यूज़ कर रही हूं, आप भी यूज़ कीजिए, सभी को रिकमेंट कीजिए, तो थैंक्यू सो मच, अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट डेमो के साथ, बहुत ही जल्दे नए डेमो लेक कर रहूं थैंक्ट को पहा रहा है, मैं तो कर दो भले ही, बहुत हो हैं सक्सिए 갖고र उनले की